सरकारले कुरूना रोगठाम तथा नेन्धरनक लागी 36,47,000,000 रुपया खर्च गरेकुछ सरकारले कुरूना रोगठाम तथा नीन्धरनक लागी होम कक्रेंच्जाम बैवस्ता मापदंड़ 2017 कारनेन मलिया आयकोछ मुलुक भर 178 कोरोना विशेस अस्पताल संचालन मा रहे गाशन। संक्रमीत को संख्या संती सजार नागी सके कोश। मृतु आकडा 200 माती पुगी सके कोश। संक्रमीत दैनिक सर्दर साथ से भंदा बड़ी थपिने क्रम जारी श। हाल सम्म पिश्यार विधिवाट करिब साड़े 6 लाक को नमुना परिक्षन भाये कोश। कोरोना संक्रमन ड्रोक्ताम तथा निंत्रन कलागे सरकारी इस्तरवाट के भईराये कोश भन्ने बारे आमजर नताले प्रस्टरुप माभुज न सकिराये का छाईन। पचिलो साथा म्रितुदर पनी बर्देक आये कोश। लामो लोक्डाउन मा सरकार लेचा आहे को भई निके काम गरना सक्थियो। परिक्षन को दायरा बढ़ाउने, आवसेक्ता आनुसार क्वरिंचीन सेमता बढ़ाउने, संक्रमीत लाइ वेवस्ता पन करने, लागडाउन पचिको अबस्तामा के कस्तो सावधानी अपनाउने विसेमा सरकार चुक दे आये कोश। संक्रमीत को कंट्राक मा आउने लाइ पहिचान गरना न सकनुले जोखिम उच्चा बढ़े को हो। संक्रमीत को संख्या बढ़ते गए उने रुलाइ आईसोलेशन मा कोशरी वेवस्ता पन करने, गंबीर प्रकृति का बिरा मिलाई, आईसिव तथा फेंडी लेटर को आवस्ता परे मा किये गरने भनने बारे सरकार ले गंबीर ता पुरवक्धियान दिये को देखिदाई न अरको तरफ संक्रमीत माथी समाजले गरने दुर्वेवारले थप समस्यात थपी देगाये को छा मौलीक धंगाले आफरेली विकास गरेको बन्दा पनी यो अर्थराजनेतिक धंगामा बाईय प्रभाब ले बाईर बाट यो कोविद-19 बनेको कस्तो रोगो एसमुदा यो बयाबने किये गरना पर छा बनने कुराको अलिकति बड़ी नकारात्मक धंगाको कुरा आरू मात अर्कोतर्फ नागरी को ज्यादतिले संक्रमन बढ़ते कहाएको छा लोगडाउन अंते पछे संक्रमन को दर्वात्ते बढ़ेको तथ्यांकले दर्शाउंदा छा येही अबस्तार है कोरोना बिरुद्ध को लडाई जितन मुश्किल तहुदैन यो प्रस्न उठन थालेको माल्टिन टेलिवेजन का लागे स्वास्तेवेरों को शाथ मां बिनीता केसी कठ मांटों